अनन्त चतुरदर्शी कल हैदराबाद शहर में गनेश निमजनब का हर साल की तरह हुसेन सागर टैंक बंड में बहुत फैमिलीज, इंडिविजबल्स ये लोग अपने अपने गनेश आइडल को लेकर आएंगे हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से जी एच एमसी, आर एन बी, एलेक्रिसिटी, फायर डिपार्टमेंट, मेट्रो वाटर वर्क, सब लोग मिलकर गनेश भक्त के कन्विनियन्स के लिए हम लोग पिछले एक वीक से बहुत अरेंजमेंट किये हैं और आज सुबह एक इंटर डिपार्टमेंट मीटिंग भी हुई हमारे गव्मेंट के आदेश के मुताबिक करीब सब मिलाकर पचास से ज़्यादा क्रेंज का डिप्लोईमेंट भी हदराबाद, साइबराबाद, राजकोंडा में हुआ है और इसके अलावा ट्राफिक पुलीस के तरफ से स्पेशल अरेंजमेंट खास करके जहां-जहां कुछ रूट का डाइवर्शन करना है जैसे इस बार कुछ जगह नाला रिपेर के कारण सिद्धी अंबर मार्केट के पास करीब एक किलो मीटर का एक डाइवर्शन रहेगा तो इसके लिए हमारे ट्राफिक पुलीस के तरफ से वहां बैरिकेडिंग और वहां ट्राफिक डिप्लोईमेंट साइनेजेस भी है जैसा कि हम लोगों का अंदाजा है करीब 4,500 के लगभग आइडल्स जो तीन फीट से जादा है वो आज शाम से लेके कल देर रात तक हुसेन सागर में आने की उमीद है हमारे सेंट्रल जोन के ओफिसर्स और ट्राफिक ओफिसर्स मिलकर जो अभी तक कैल्कुलेशन किये हैं उसकी मुताबिक लगभग 30,000 के लगभग आइडल्स का अभी तक निमजनम हो चुका है और अभी प्रेजन सिचुएशन में कोवीट के सिचुएशन में मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए बेसिक प्रिकॉशन लेते हुए वो लोग आएं और गनेश का निमजनम करें टैंक बंद में इसके साथ हमारे डीजी पी साहब बाहर से भी फोर्स दिये हैं दूसरे डिस्टिक से तेलंगाना स्टेट स्पेशल पूलीस का फोर्स और सीनियर ऑफिसर्स भी आ रहे हैं हज़राबाद सिटी पूलीस के सभी ऑफिसर्स एडिशनल सीपी क्राइम शिखागोयल, एडिशनल सीपी ट्राफिक अनिल कुमार, एडिशनल सीपी लॉइन ओर्डर डी एस चौहान, स्पेशल ब्रांच जॉइंट सीपी तरुन जोशी और सभी डी सीपी जॉइंट सीपी मिलकर सेक्टर वाइज अपने अपने एरिया में य पूरी तैयारी की है, उससे उनको बहुत सुविदा और कन्वीनियन्स रहेगा, थैंक यू